श्री राम, श्री राम, लभुराम, श्री राम, श्री राम, चंद्र क्रिपालु भजुमन, हरन भव भय दारुनम, नवकंज लोचन, कंज मुख कर, कंज पग कंजारुनम आज तक पर आप जिन मूर्तियों को देख रहे हैं, वो बेहद ही खास है पहली बार दुनिया के सामने इन मूर्तियों की छलक आई है बस ये समझ लीजिए कि ये वो मूर्तिया हैं, जो एयुध्या में चर्चित भव्य राम मंदिर में प्राण पतेश्चत की जाएंगी भले ही आयुध्या केस का फैसला सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग है भले ही राम मंदिर को लेकर अभी चीजे साफ नहीं है लेकिन श्री राम मंदिर की मूर्तिया तेजी से तैयार की जा रहे है वक्तों का दावा है कि भगवान श्री राम का मंदिर बन कर रहेगा और जब वो मंदिर बनेगा, तो उसके अंदर जो मूर्तिया लगेंगी, वो आपके सामने भगवान श्री राम की संपूर्ट जीवन की एक-एक एहम कड़ी को इन मूर्तियों के जरिये दिखाया गया है रमायन का हर कान इन मूर्तियों में समाहित है दवा है कि ये मूर्तिया राम मंदिर परिसर के राम कथा कुंज में लगेंगे ऐसी सवासो मूर्तिया तैयार की जा रही है हगवान राम, माता सीता, लक्षमन, हनुमान, रमायन के हर केदार की मूर्ति को तराशा जा रहा है इन मूर्तियों को बनाने वाले कारीगरों का कहना है कि पिछले कुछ दिनों से काम में तेजी लाने को कहा गया है कारिगरों की छुट्टिया रद्ध कर दी गई हैं बाहर से और कलाकार मंगवाए गई है मुर्तियों को सिमेंट, सरिया और कंक्रीट के मिशन से त्यार किया जा रहा है ये मुर्तिया विश्व हिंदू परिशत की तरफ से बनाई जा रहे हैं मूर्तिया बनाने का काम पात सालों से चल रहा है वेश्व हिंदू परिशत का दावा है कि मंदिर को लेकर संतों की देव वानी के बाद ही मूर्तिया बनाने के काम को तेजी से पूरा किया जा रहा है अयोद्धा केस पर सुप्रीम कोट में अगली सुनवाई अगले साल ही होगी संत, समाज और संग मंदिर निर्मान के लिए अध्यादेश की मांग कर रहे हैं तमाब नेता दावा कर रहे हैं कि मंदिर का निर्मान होकर रहेगा इस बीच राम मंदिर में स्थापित होने वाली मूर्तियों की पहली जलक ने भक्तों के जोश को बढ़ा दिया है अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आया है तो आप भारत तक को सब्सक्राइब कर सकते हैं साथी लाइक कीजिए हमारे वीडियो और शेर कीजिए